नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत इस वक्त हम करेंगे आजम खान से। समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता आजम खान अब बीजेपी के खिलाफ बोलने शुरू हो चुके हैं। जी हां, ये वही आजम खान है जो 27 महीने के बाद जेल से रिहा हुए। दरअसल इन दिनों पैगंबर मोहम्मद को लेकर जिस तरह से सवाल खड़े किए जा रहे हैं और नूपुर शर्मा ने पैगंबर मोहम्मद को लेकर जो बयान दिया, उसके बाद मुसलमानों में बहुत ज्यादा रोष देखने को मिल रहा है। असदुद्दीन ओवैसी जैसे नेता ये मांग कर रहे हैं कि नूपुर शर्मा को फांसी होनी चाहिए। और हालांकि अभी जुमे की नमाज के दिन बीते कुछ समय पहले जिस तरह देश के कई राज्यों में मुसलमानों ने खुलेआम सड़कों पर प्रदर्शन किया, क्या वाकई देश का माहौल खराब हो रहा है? और आजम खान का मुसलमानों का साथ देते हुए नूपुर शर्मा के खिलाफ बगावत करना, क्या आजम खान बीजेपी के खिलाफ जहर उगलने का काम कर रहे हैं? इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हमारे खास सहयोगी पीयूष, और पीयूष मेरे साथ मौजूद है। पीयूष जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। पीयूष, मेरा पहला सवाल ये रहेगा कि एक और जहां आजम खान की अगर बात करें, इतने लंबे वक्त के बाद जेल से रिहा हुए, लेकिन उसी सरकार पर फिर से निशाना साध रहे हैं जो सरकार उनके लिए कहीं ना कहीं एक राह लेकर आई है।
जी। जी। जी।
योगी सरकार के खिलाफ निशाना साधना, क्या वाकई मुश्किल में आ सकते हैं आजम?
जी। जी बिल्कुल, देखिए राहुल जी, आजम खान की अगर रिहाई की बात करें तो 27 महीनों तक जेल में के रहने के बाद उन्हें अगर रिहाई मिली है तो देखिए भाजपा की सरकार में उन्हें रिहाई मिली है। और इसके बाद देखिए पहले अखिलेश की सरकार आई, मायावती की सरकार आई, तो उन्होंने देखिए मायावती की सरकार आने के बाद अखिलेश ने ऐसा कि उनके जो उनके बेटे का कहना है कि अखिलेश ने हमें कोई मदद नहीं की, और जो साफ साफ भरी सभाओं में वो कह रहे थे कि अखिलेश या समाजवादी पार्टी की तरफ से बड़े बड़े नेता गए उनसे मिलने, लेकिन साफ मना उनका उन्हें कर दिया। तो इसके बाद जब आजम खान रिहा हुए तो वो बीजेपी की गवर्नमेंट में रिहा हुए या ना कि समाजवादी की गवर्नमेंट में रिहा हुए। तो जी।
अच्छा, आ, आ, मेरा सवाल ये भी रहेगा कि जिस तरह से मुसलमान खुले तौर पर यह ऐलान कर रहे हैं कि नूपुर शर्मा को फांसी की सजा होनी चाहिए, वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे मुस्लिम नेता हैं जिन्होंने हिंदुओं को लेकर बड़बोले बयान दिए हैं, जिनमें अकबरुद्दीन ओवैसी हैं, शफीकुर रहमान जैसे नेता हैं, मौजूदा समय में ओवैसी हैं, फिर ऐसे नेताओं को भी फांसी होनी चाहिए।
जी।
क्यों बार बार जोर दिया जा रहा है कि नूपुर शर्मा को फांसी हो?
जी बिल्कुल, देखिए इसमें जो राजनीतिकरण जो इस मामले में ले लिया है, देखिए अब राष्ट्रपति चुनाव आ रहे हैं, उसके बाद देखिए गुजरात में चुनाव है, हिमाचल में चुनाव है, तो इन सबको लेके इतनी राजनीतिकरण इसमें हो रहा है। और आप देखिए जो मुस्लिम जो लीडर हैं, जो अपने आप को मुस्लिमों का सरपरस्त बनाते हैं, जैसे कि असदुद्दीन ओवैसी एआईएमआईएम के चीफ हो गए, आप देखिए वहाँ पे शफीकुर रहमान हैं, वहाँ पे दूसरे जो नेता हैं जो टीवी डिबेट्स में साफ साफ देखिए शिवलिंग के बारे में बोल रहे हैं, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती दिख रही है।
लेकिन इन्होंने एक नूपुर शर्मा का जो मुद्दा बना दिया है, पूरे विश्व में देखिए भारत की छवि उससे खराब हो रही है एक तो, और दूसरा इनका जो राजनीतिकरण जो कर रहे हैं, इससे भारत में इनके वोट बैंक जोड़ रहा है, वो सिर्फ अपने वोट बैंक को बचाने के लिए ही ये सब कर रहे हैं। आप देखिए कि अभी ओवैसी ने बयान दिया था, अब ओवैसी के बयान के बाद जमीयत उलेमाए हिंद ने जो उसके जो बीजेपी के भी सपोर्टिव ऑर्गेनाइजेशन है, उसने भी साफ साफ कह दिया कि हम ओवैसी और एक दूसरे नेता के खिलाफ आम फतवा जारी करेंगे। अब उन्होंने फतवे में जारी करने के साथ ये भी कहा है कि जितने भी भारत के मुसलमान हैं उनको ये भी समझना चाहिए कि जो ये बयानबाजी कर रहे हैं उसके खिलाफ, एक स्त्री के खिलाफ जो बयानबाजी कर रहे हैं, बीजेपी प्रवक्ता नहीं अब रही है, उनको बीजेपी ने साफ साफ हटा दिया है।
अच्छा पीयूष, आपको क्या लग रहा है ओवैसी के बाद अब आजम खान भी वही कोशिश कर रहे हैं मुसलमानों को भड़काने की, मुसलमानों को सड़कों पर लाने की? अगर आजम खान भी इस तरह की बातें करेंगे तो क्या उत्तर प्रदेश का माहौल खराब हो सकता है और एक बार फिर आजम खान को जेल हो सकती है?
जी बिल्कुल, देखिए इसमें कोई गुंजाइश नहीं कि उत्तर प्रदेश में बाबा की गवर्नमेंट है, बुलडोजर की सरकार है, आप देखिए तो वहां पे अगर कोई भी ऐसे भड़काऊ बयान देगा तो उसको बिल्कुल देखिए जेल में दोबारा डाल जाएगा, चाहे आजम खान हो चाहे कोई भी हो। अब आजम खान का जो इतने दिनों से अपने लोगों से जो नाता टूट गया था, खासकर मुस्लिम वोट, वोट बैंक की अगर हम बात करें तो इसमें आजम खान अपने वोट बैंक को दोबारा से एक्टिव करने के लिए सारी बयानबाजी कर रहे हैं, जो, जो जितना मेरे को देखने को मिला है। तो इसमें वो अपने जो सरकार है उनसे, जो सपा की सरकार जो पहले थी और अखिलेश के जितने भी बड़े बड़े नेता हैं उनको साधने के लिए, अपने वोट बैंक को साधने के लिए ये सब बयानबाजी कर रहे हैं और बीजेपी को निशाने पर रखते हुए, क्योंकि आप देखिए बीजेपी, nupur sharma bjp की प्रवक्ता थी पहले, अब अब हर कोई अब अब बीजेपी ने उनको निकाल दिया है। अब ये बात कोई नहीं कह रहा कि बीजेपी उन्होंने, उन्होंने, उनको निकाल दिया है, लेकिन हाँ सब ये बात जरूर कह रहे हैं कि nupur sharma bjp से जुड़ी हुई है। तो इसलिए अब इस बात को ध्यान में रखते हुए आजम खान ये बात कह रहे हैं कि वो बीजेपी की प्रवक्ता है और अब हमें बीजेपी पे हल्ला बोलना चाहिए। और जी
अच्छा पीयूष, अगर बात करें अखिलेश यादव की तो अखिलेश यादव सरेआम उत्तर प्रदेश में दंगाइयों का समर्थन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि एक तरफा मुसलमानों पर काम हो रहा है, एक तरफा मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, लेकिन योगी सरकार तो ये कहती है कि दंगा करने वाला चाहे जो भी हो, किसी भी धर्म का हो, उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। क्यों लग रहा है ऐसा अखिलेश यादव को कि केवल मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, उन्हें ही दंगे में घसीटा जा रहा है?
जी देखिए, ये अखिलेश यादव की देखिए राजनीति है सही अगर मैं कहूँ तो, क्योंकि देखिए 2013 के जो सहारनपुर के संघ कौन, मुजफ्फरनगर सहारनपुर में जो दंगे हुए थे वो कोई नहीं बोला। आप देखिए उस तरह में जो अखिलेश यादव की सरकार थी तब के दंगे हुए थे तो उस पर देखिए कोई नहीं बोलता, अखिलेश यादव के समर्थक हो गए, नेता हो गए, कोई नहीं बोलता। लेकिन हाँ अब देखिए कि विकास दुबे का जब एनकाउंटर हुआ तो विकास दुबे की पूरी प्रॉपर्टी तोड़ी थी, वो तो हिंदू हैं। अब अखिलेश ने उन पर तो कोई कुछ बोला नहीं कि हाँ भाई हिंदुओं की प्रॉपर्टी भी तोड़ रहे हैं यहाँ पे, लेकिन अगर कोई मुस्लिम दंगाई जो वहां पे पत्थरबाजी करता है, जो कि देखिए सरासर प्रॉपर्टी, पब्लिक प्रॉपर्टी की निंदा कर रहा है, वो पूरा तोड़ रहा है, अगर वो उसकी प्रॉपर्टी में बुलडोजर चलाते भी हैं तो उसको देखिए एंटी मुस्लिम कैसे कहा जा सकता है। आप देखिए इस जी जी।
पीयूष, मेरा सवाल ये रहेगा, जिस तरह से सरकार पर लगातार दबाव बढ़ रहा है, मुसलमानों की तरफ से लगातार दबाव बढ़ रहा है कि नूपुर शर्मा को फांसी की सजा होनी चाहिए। क्या लग रहा है सरकार पर जो दबाव बन रहा है, ऐसे में नूपुर शर्मा के खिलाफ इस तरह का कदम सरकार उठा सकती है?
देखिए, एक न्यायिक प्रक्रिया होती है। देखिए, इसमें जो पूरे का पूरा दिल्ली जो पुलिस ने उसने एफआईआर रजिस्टर कर ली है, जो प्रदीप कुमार हैं और जो नूपुर शर्मा है, उन तीनों पे एफआईआर रजिस्टर कर ली है और साथ में उन अज्ञात लोगों पे भी एफआईआर रजिस्टर की गई है जो कि नूपुर शर्मा को रेप की थ्रेट दे रहे हैं या फिर मारने की धमकी दे रहे हैं। अब इसमें न्यायिक प्रक्रिया ये कहती है कि दिल्ली पुलिस ने जो संज्ञान मामला लिया है, अब उसको तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए दिल्ली पुलिस अपने पास बुलाएगी, पूछताछ करेगी। और उसके बाद ही जब ये मामला कोर्ट में जाएगा तब वो देखा जाएगा कि उनको क्या कोर्ट क्या सजा सुनाता है या फिर न्यायिक हिरासत में डालता है, कोर्ट क्या सजा सुनाता है, उसके बाद ही देखिए पता चलेगा। ऐसा अभी हम कुछ नहीं कह सकते इसके बारे में कि नूपुर शर्मा के साथ अभी क्या होगा। जी।
दंगा करने वाले कौन थे और जुमे की नमाज के बाद सड़कों पर कौन इकट्ठा हुए थे।
जी बिल्कुल, देखिए असदुद्दीन ओवैसी AIMIM के चीफ हैं जो, जिनके भाई साफ साफ पूरे भारत में जितने भी 100 करोड़ हिंदू हैं उनको मारने की धमकी देते हैं, बोलते हैं कि 15 मिनट के लिए फोर्स हटा दो तो हम हिंदुओं को मार देंगे। देखिए साफ साफ कहते हैं। लेकिन उसके बाद देखिए जब उनको भाई को रिहा कर देते हैं तब उनके मन में से कुछ नहीं होता, दही जमा के बैठ जाते हैं। जब निकिता तोमर, कमलेश तिवारी की जब देखिए रेडिकल इस्लामिस्ट गला काट कर हत्या कर देते हैं, जब असदुद्दीन ओवैसी कहीं नहीं कुछ नहीं बोलते उनके खिलाफ। हाँ, लेकिन अगर दंगाइयों पे बुलडोजर चल जाता है इलीगल देखिए, तो हाँ जरूर देखिए एंटी मुस्लिम या फिर मुसलमानों को लोकतंत्र में जीने का हक नहीं, ऐसे ऐसे बरगलाने देने वाले जो सवाल होते हैं, जो बयानबाजी है जो असदुद्दीन ओवैसी के मुंह से निकलती रहती है, तो ये सब राजनीति है। देखिए मुस्लिम मुस्लिम वोट बैंक को साधने के लिए असदुद्दीन ओवैसी बार बार के ऐसे बयानबाजी करते हैं जिससे हमारे देश में हिंदू मुस्लिम सौहार्द है जो वो खराब होता है। देखिए
अच्छा पीयूष, ये भी कहा जा रहा है कि 2014 के बाद से हिंदू मुसलमान होना शुरू हुआ है। विपक्ष लगातार ये आरोप लगा रहा है कि अगर आज देश में दंगे हो रहे हैं या मंदिर की, मस्जिद की बात हो रही है, लाउड स्पीकर की बात हो रही है, तो बीजेपी और आरएसएस का हाथ है। कितनी सच्चाई है विपक्षी पार्टियों की इन बातों में?
जी देखिए, अगर मैं 2014 के बाद से अगर दंगे की बात करूं तो आज गृह मंत्रालय की रिपोर्ट हम देखें या फिर ह्यूमन रिसोर्स की रिपोर्ट देखें, जिसमें मैंने थोड़ी स्टडी भी की है, तो उससे साफ साफ पता चलता है कि 2014 के बाद ये हिंदू मुस्लिम दंगे बल्कि कम हुए हैं, ये ज्यादा नहीं हुए। आप देखिए तिरानवे में बीजेपी की सरकार नहीं थी, 1931 में जब कश्मीर में इतने सारे हिंदुओं को मारा गया जब सरकार नहीं थी, इक्यानवे में सरकार नहीं थी, आप देखिए नवासी में सरकार नहीं थी, 2002 में आप देखिए कि जब गुजरात में हुआ था या फिर आप देखिए वहां पे दिल्ली में हुए थे, तब बीजेपी की सरकार नहीं थी, तब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं थे। 2013 की यूपी की बात करिए आप, अखिलेश सरकार की, अखिलेश की सरकार थी जो जो मुजफ्फरनगर सहारनपुर में दंगे हुए थे, इतने सारे लोग मार दिए गए, उसमें मुस्लिम भी मरे थे, हिंदू भी मरे थे, तब बीजेपी की सरकार नहीं थी। तब ये लोग कहाँ थे आप बताइए? इतने सारे जो दंगे हुए पहले, जब बीजेपी की सरकार नहीं थी, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं थे, अमित शाह गृह मंत्री नहीं थे, ना ही बुलडोजर बाबा था, तब कहाँ थे ये लोग आप बताइए? तो इस, ये सब एक प्रोपेगेंडा है। मैं किसी, देखिए बीजेपी की साइड नहीं ले रहा, मैं सत्य, मैं फैक्ट्स पे बात कर रहा हूं। आप देखिए कि इतने सारे जब दंगे हुए थे पहले, तब ये लोग कहाँ थे? तब किसी ने नहीं बोला कि ये सब एंटी मुस्लिम है या फिर लोकतंत्र खतरे में आ गया या मुसलमानों को भारत में दबाया जाता है, ये सब पहले नहीं बोले। लेकिन हाँ, अगर एक पार्टी जो कि देखिए 1988 में पहली बीजेपी ऐसी पार्टी है जिसकी राज्यसभा में 101 के पार हुई है, अब इतने सारे बड़े लक्ष्य जब पार कर रही है भाजपा, नरेंद्र मोदी देखिए इतना सब विकास कर रहे हैं, जो इनकी रिपोर्ट आती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट आती है, I am F की रिपोर्ट आती है, उसमें देखिए इस भारत सरकार का जो दूरदर्शिता का दृश्य है वो दिखाया जाता है। तब देखिए इनसे सारे ऑपोजिशन इतना कुछ कहती है, बरगलाने का काम करती है, राजनीति करती है, तो देखिए बिल्कुल वो अपने वोट बैंक को साध रही है।
अच्छा पीयूष, मेरा सवाल ये रहेगा, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि इस साल के अंत में दो राज्यों में चुनाव है, गुजरात और हिमाचल में, तो हिंदू मुसलमान का मुद्दा बहुत ज़्यादा चल चुका है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी उठ रहा है। कितना फर्क पड़ेगा आगामी समय के चुनाव में? मुसलमान वोटर्स कितने नाराज बीजेपी से दिखते नजर आएंगे और इस बार मुसलमानों का वोट किसकी तरफ जाएगा?
जी देखिए, 2019 से पहले, अगर 2014 की बात ना करूं मैं, क्योंकि 2014 में मुसलमान भी देखिए बहुत सारे मुस्लिम वोटर्स ऐसे भी थे जिन्होंने बीजेपी मोदी ब्रांड को देखिए वोट दिया था। लेकिन 2019 की अगर मैं बात करूं, जब मोदी ब्रांड और आगे बल्कि और बढ़त के साथ अपना चुनाव में आया था और जीत भी हासिल की थी, तो मुस्लिम वोटर्स ने उन्हें बहुत कम वोट दिया था। लेकिन उसके बाद भी आप देखिए लोकसभा में तीन सौ से ऊपर का आंकड़ा पार करा था उन्होंने। लेकिन अगर अब की बात देखी जाए तो अब मोदी देखिए उन्होंने तीन तलाक का कानून लाए, इसलिए मोदी सरकार को पता है कि मुस्लिम अगर वोटर उन्हें वोट नहीं भी दे, लेकिन हाँ मुस्लिम महिलाएं जरूर उनको वोट देती है। देखिए यूपी की अगर हम बात करें तो आप देखिए यूपी में आ, इतने सारे जो वोट बैंक है, मुस्लिम वोट बैंक आप देखिए तो इसमें मुस्लिम जो महिलाएं उन्होंने दबा कर देखिए योगी सरकार को या बुलडोजर बाबा को वोट दिया था। तो इसलिए बीजेपी को मुस्लिम वोट बैंक से इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि अगर वोट बनेंगे, लेकिन हाँ बीजेपी देखिए उनका विकास जरूर करना चाहती है। देखिए इतनी सारी स्कीम्स जो लाई है मुस्लिमों के लिए, मुसलमानों के लिए, तो हाँ बिल्कुल ज्यादा फर्क नहीं पड़ता दिखाई देगा। आप देखिए।
अच्छा, ज़्यादा फर्क पड़ता दिखाई नहीं देगा। खैर देखना होगा कि क्या वाकई इन मुद्दों का असर चुनाव पर पड़ता है या फिर जिस तरह से मुसलमान खुलेआम सड़कों पर ये उतर कर कह रहे हैं कि नूपुर शर्मा को फांसी दी जानी चाहिए, सरकार का अगला कदम क्या रहता है, उन्हें फांसी होगी या फिर उम्र कैद की सजा होगी। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।